हाय फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? मैं Prabhat Kumar Prasad आपका gate academy plus चैनल पे फिर से आपका स्वागत करता हूं। और आज हम लोग जो टॉपिक देखने वाले हैं, जो भी हमारे नए फ्रेंड्स हैं उनको ये बता दूं कि हम लोग Line Projection पे भी वर्क कर रहे हैं। और Line Projection पे कहाँ पे हम लोग पहुंचे हैं, तो दो केसेस हम लोग कर चुके हैं, केस वन और केस टू। केस वन और केस टू क्या किए वो तो मैं आपको बताऊंगा अभी, थोड़ा सा एक रिवाइज लेंगे। लेकिन पहले एक बार देख लेते हैं कि आज हम लोग जो वीडियो में मतलब करने वाले हैं उसका एक हाईलाइट देख लेते हैं। तो चलिए एक बार हाईलाइट देखते हैं। सो, अब हम लोग समझ लेते हैं कि हम लोग ने केस वन और केस टू क्या किया था। देखिए, पूरी चीजें तो मैं आज के वीडियो में आपको केस वन या केस टू के बारे में रिवाइज नहीं कर सकता, मगर हाँ, अगर आपको पूरी नॉलेज चाहिए तो इसके लिए प्लीज हमारे पुराने वीडियोस को जरूर जाके देखें, वहां पे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो आज हम मैं बता देता हूं, एक हल्का सा रिव्यू दे, मतलब रिवाइज कर देता हूं कि हम लोगों ने कौन कौन सा केस किया था, ये समझ लीजिएगा। पहला केस था, पहला केस हमारा हमने जो किया था that was perpendicular to VP and parallel to HP, यानी कि जो आपका लाइन है, क्वेश्चन क्या चल रहा है, मतलब टॉपिक क्या चल रहा है, Line Projection. तो हम लोग यहाँ पे जो भी चीजें बात कर रहे हो किसके रेस्पेक्ट में बात कर रहे हो, लाइन के रेस्पेक्ट में। तो आपके यहाँ पे क्या है, perpendicular to VP and parallel to HP पहला केस था, जो कि आपका लाइन जो है परपेंडिकुलर टू वीपी होगा और पैरेलल टू एचपी होगा, तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, उसमें क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, ये सारी चीजें हम लोगों ने पुराने वीडियो में कर चुके हैं। तो अगर किसी को डाउट हो तो प्लीज हमारे पुराने वीडियोस को जाके देखें। सेकंड आपका जो केस है वो है आपका perpendicular to HP and parallel to VP. तो परपेंडिकुलर टू एचपी और पैरेलल टू वीपी एक लाइन को अगर हम लोग सिस्टमेटिक इस, इस कंडीशन में अगर हम लोग यूज कर रहे हैं तो किस तरीके से आपका रिजल्ट आपका हमको मिलेगा, तो उसके लिए भी हम लोगों ने क्वेश्चन भी सॉल्व किया बाकायदा और कंडीशन भी हम लोग अच्छे से समझ चुके हैं। तो प्लीज आप लोग जाके उस वीडियोस को, हम लोग हम लोग का जो वीडियोस है पूरा उसको देखें। तो इससे क्या होगा कि आज का जो हम लोग वीडियो करने वाले हैं, यानी जो थर्ड केस करने वाले हैं, उसके बारे में और अच्छे से आपका जो कंसेप्ट है क्लियर होगा। तो चलिए आज हम लोग थर्ड केस करने जा रहे हैं, थर्ड केस के बारे में समझते हैं। तो हमारा केस थर्ड है जो कि आपका क्या बोल रहा है, line parallel to both, line parallel to both, किसके किसके, एचपी एंड वीपी, दोनों आपके प्लेन के पैरेलल है। लाइन कैसा है आपका, parallel to both, line VP and HP. तो आपका जो लाइन है वीपी और एचपी दोनों से पैरेलल है। तो चलिए एक बार कंडीशन हम समझते, समझते हैं कि ये किस तरीके से आपका मतलब वर्क करेगा। तो चलिए एक बार हम लोग प्रैक्टिकली देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपका वीपी है, जैसे कि हम लोग पुराने वीडियोस में हम लोगों ने इसको एज ए वीपी यूज किया है। वीपी मतलब क्या होता है, वर्टिकल प्लेन। तो so this is your VP, vertical plane. और इस बेंच का जो सरफेस है इसे हम लोगों ने एचपी के तौर पे यूज कर रहे हैं, तो ये आपका एचपी हो गया। अब ध्यान समझिए कि हमारा जो कंडीशन है केस थ्री क्या बोल रहा है, line parallel to both VP and HP. HP से भी पैरेलल है और वीपी से भी पैरेलल है। अब तक हम लोग कंडीशन क्या देख रहे थे, Perpendicular to HP and parallel to VP. दूसरा केस क्या था? Parallel to HP and perpendicular to VP. Now इस बार क्या है, दोनों ही केस का, दोनों ही मतलब एचपी और वीपी दोनों से ही आपका लाइन जो है आपका क्या होगा, पैरेलल होगा। ठीक है, तो लाइन दोनों से पैरेलल है तो वो किस तरीके से आपका लाइन हम लोग प्लेस करेंगे ध्यान से देखिएगा। तो ये आपका एचपी है, ये आपका वीपी है, ये आपका लाइन है, लाइन मान लीजिए कोई भी लाइन है आपका किसी भी लेंथ का है। तो अगर हम लोग ध्यान से देखिए, अगर मैं इस लाइन को इस तरीके से अगर रखता हूं, ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इस तरीके से प्लेस कर रहा हूं इस लाइन को, तो ये पैरेलल टू वीपी और पैरेलल टू एचपी। ध्यान से देख सकते हैं ये वीपी से पैरेलल है और एचपी से ही पैरेलल है। अगर मैं लाइन को इस तरीके से मैं प्लेस करूं, किस तरीके से, इस तरीके से अगर मैं प्लेस करूं, तो ध्यान से देखिए मैं लाइन को कैसा शो कर पा रहा हूं, parallel to VP and parallel to HP. Clear? तो इस लाइन का कंडीशन ध्यान से समझ में आ गया कि हमारा कैसे प्लेस करना। अब ध्यान से एक चीज और समझिए कि इसका फ्रंट व्यू और टॉप व्यू कैसे दिखेगा। तो ध्यान से देखिए, अगर इस लाइन को मैं फ्रंट से देखूं, अगर आप लोग इसे फ्रंट से देखें तो फ्रंट से आप लोग अगर इसे देखेंगे तो फ्रंट में भी आपका एक पूरा का पूरा जो ट्रू लेंथ है उसी लेंथ का आपका एक लाइन शो होगा, लाइन शो होगा। और जब मैं टॉप से देखूंगा तो टॉप से भी तो सेम लाइन आपका शो होगा, सेम लेंथ का। तो आपका फ्रंट व्यू में हो या टॉप व्यू में हो, दोनों में आपका क्या शो हो रहा है, सेम लाइन का लेंथ, और सॉरी सेम लेंथ का लाइन। ठीक है, तो फ्रंट व्यू में भी आपका वही शो हो रहा है और टॉप व्यू में भी आपका वही शो हो रहा है। तो चलिए आपका हम लोग सॉल्यूशन करके देखते हैं कैसा आपका आएगा। तो ध्यान से देख सकते हैं ये आपका जो है, ये हम लोग का जो कंडीशन है पैरेलल टू बोथ एचपी और वीपी। ठीक है, तो अगर हम ध्यान से बात करें तो ये आपका लाइन जो है, ये आपका जो प्लेन है, sorry this is your plane, तो ये प्लेन क्या आपका वीपी है और ये प्लेन क्या आपका एचपी है। ध्यान समझिएगा, ये प्लेन आपका क्या है, वीपी है, और ये प्लेन क्या है आपका एचपी है, और this one is your X Y. ठीक है, अब क्लियर समझिएगा कि अभी आप हम थ्री डी व्यू में समझ रहे हैं। थ्री डी व्यू में इसलिए समझ रहे हैं क्योंकि थ्री डी व्यू में आपका ये ज्यादा क्लियर हो पाएगा जो कंडीशन आपका है। तो ध्यान से देखिए, ये लाइन जो है आपका वीपी से ही पैरेलल है और एचपी से ही पैरेलल है, वीपी से ही पैरेलल है और एचपी से ही पैरेलल है। ठीक है, तो अब हम लोग इसे ये देखते हैं कि इसका रिजल्ट क्या आएगा। तो जब हम लोग इसको फ्रंट से देखेंगे, जो आपका इस लाइन का फ्रंट व्यू है वो कुछ यहां पे शो होगा, और आपका जब टॉप से देखेंगे तो ये आपका टॉप व्यू शो होगा। किस लाइन का? लाइन ए बी का। तो लाइन ए बी का जो आपका फ्रंट व्यू आपका वीपी के रेस्पेक्ट में आपका शो हो रहा है, जो कि आपका एज ए लाइन ही दिख रहा है। किस लाइन के इक्वल दिख रहा है? तो आपका ओरिजिनल लाइन के इक्वल यानी ट्रू लेंथ के इक्वल दिख रहा है। लेकिन जब टॉप से हम लोग विजुअलाइज कर रहे हैं तो टॉप से विजुअलाइज करने पे भी आपका ये कैसा दिख रहा है, आपका टॉप व्यू पे यानी कि एचपी पे कैसा दिख रहा है, तो ये आपका ट्रू लेंथ का साइज का आपका एक लाइन दिख रहा है, जो कि आपका किस पे आपका शो हो रहा है, एचपी पे। तो ये आपका इसमें नाम जो हो गया, ये आपका हो जाएगा ए बी का, ये फ्रंट व्यू है तो this one is your A dash and this one is your B dash. तो आपका ए बी लाइन का ये आपका ए डैश और ये बी डैश हो गया। तो this is your front view of A B. Now अब बात करें टॉप व्यू का, तो टॉप व्यू हम लोग कैसे शो करते हैं? तो टॉप व्यू शो करने के लिए हम लोग को क्या जरूरत होता है, तो हम लोग को ओनली स्मॉल लेटर यूज करते हैं। आपका फ्रंट व्यू के लिए हम लोग स्मॉल लेटर के साथ डैश यूज करते हैं, मगर यहां पे आपका टॉप व्यू के लिए ओनली स्मॉल लेटर यूज करते हैं। तो so this is your top view. तो आपका ये हो गया A and this one is your B. तो इस तरीके से आपका हम लोग थ्री डी व्यू में समझ लिए। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे जैसा हमको एग्जाम में आपको शो करना है, ठीक है। ड्राइंग शीट में जैसा आपको बनाना है उस तरीके से हम लोग शो करके देखते हैं कि आपका रिजल्ट कैसा हम लोग इसको इंटरप्रेट करेंगे। तो अब हम लोग इसको एक्स वाई जो लाइन आपका होता है, जो प्रोजेक्टर लाइन है, हम उसमें देखते हैं। So this is your projector line, okay. ये आपका प्रोजेक्टर लाइन है और ये आपका एक्स वाई लाइन है। अब हम लोग को बात ये समझनी है कि ये जो आपका क्वेश्चन है या ये जो आपका कंडीशन है, यानी parallel to both VP and HP, अब इसे हम लोग क्या करना है, इस पर रिप्रेजेंट करना है। अब रिप्रेजेंट करने के लिए पहले हम लोग ये देखना पड़ेगा कि आपका फ्रंट व्यू में क्या आएगा। तो फ्रंट व्यू में आपका आ रहा है एक लाइन आ रहा है जो कि आपका ट्रू लेंथ के इक्वल है। तो अब इस लाइन को हम लोग को कहां पर रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, एक्स वाई के ऊपर, क्योंकि आपका फ्रंट व्यू कहां आ रहा है, एक्स वाई के ऊपर, और टॉप व्यू कहां आएगा, एक्स वाई के नीचे। एक्स वाई के नीचे क्यों आएगा, क्योंकि हमें मालूम है जो भी लाइन आपका, जो भी पॉइंट या जो भी कोई भी कंडीशन अगर आपका एचपी पे आता है तो हम उसे जब रिप्रेजेंट करते हैं इन that case हम लोग क्या करते हैं, उसे 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं। तो 90 डिग्री जब क्लॉकवाइज रोटेट करेगा तो आपका जो टॉप व्यू है कहां पे जाएगा, तो ये डाउनवर्ड हो जाएगा। तो हमें यह मालूम चल गया कि आपका फ्रंट व्यू एक्स वाई के ऊपर आएगा, टॉप व्यू एक्स वाई के नीचे आएगा। मगर अब इस बार क्या आ रहा है, आपका लाइन आ रहा है। क्या आ रहा है, आपका लाइन आ रहा है। इस बार ना आपका पॉइंट आ रहा है, इस बार आपका पूरा का पूरा लाइन आ रहा है, वो भी कैसा लाइन आ रहा है, पैरेलल। तो इस बार आपका लाइन आ रहा है तो लाइन को हम लोग को शो करना है। तो ये आपका मान लीजिए यहां पे ए डैश, और लाइन कितनी है, लाइन की साइज क्या है, जो भी आपका क्वेश्चन में आपको डिस्क्राइब किया रहेगा 50 mm, 100 mm, व्हाटएवर, ठीक है। तो वो आपका लाइन पैरेलल हम लोग, क्योंकि आपका वीपी में कैसा लाइन देख रहा है, वीपी में अगर हम लोग लाइन देखेंगे तो ये इस पॉइंट के हम लोग को कैसा दिख रहा है, पैरेलल अगर दिख रहा है हमको तो पैरेलल ही हमको शो करना पड़ेगा। तो ये आपका पैरेलल लाइन हो गया। तो this one is your A dash and this one is your B dash. तो ए डैश बी डैश आपका ये आपका लाइन हो गया। नाउ अब हम लोग बात करते हैं टॉप व्यू की। तो टॉप व्यू पे क्या है आपका लाइन ए बी, यानी कि टॉप व्यू। तो अब ये कैसे जाएगा, तो ये रोटेट हो जाएगा, तो डाउनवर्ड जाएगा, तो डाउनवर्ड जाएगा ठीक है, लेकिन यहां पे भी आपका क्या शो हो रहा है, एक लाइन, वो भी कैसा है, पैरेलल। तो पैरेलल लाइन शो होगा, तो पैरेलल लाइन के लिए हम लोग इसके पैरेलल आपका लाइन जाएगा। तो ये आपका हो गया क्या, ए बी, यानी कि ये आपका टॉप व्यू। तो ध्यान से देख सकते हैं कि आपका जब कंडीशन बोलता है parallel to both VP and HP, parallel to both VP and HP, तो उस केस में आपका रिजल्ट क्या होगा, तो रिजल्ट आपका होगा फ्रंट व्यू में भी आपका एक लाइन बनेगा, टॉप व्यू में आपका भी लाइन बनेगा, मगर आपका कैसा होगा, पैरेलल शो होगा। कैसा शो होगा, आपका पॉइंट शो नहीं होगा, ये आपका as a parallel line show होगा, ठीक है। तो दिस इज योर रिजल्ट। अब कोई ये आपका जो भी क्वेश्चन का आपका क्वेश्चन पूछेगा उसमें आंसर आपको इस तरीके से रिप्रेजेंट करना है, ना ही कि आपको इस तरीके से, ठीक है। This is your three D view, ये आपका three D view just for कल एक्सप्लेनेशन पर्पस था। आपका मेन रिजल्ट आपको इस तरीके से आपको, आ, जो भी है एक्सप्लेन करना है। अब हम लोग इसको जो भी है इसके अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन देखते हैं। जो भी क्वेश्चन होगा क्वेश्चन से हम समझेंगे और उस क्वेश्चन को हम लोग ड्राइंग शीट में करेंगे तो आपका क्लियर और भी ज्यादा क्लियर होगा। तो चलिए हम लोग एक क्वेश्चन लेते हैं। तो क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है, ये आपका क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं। अब हम लोग को मेन चीज क्या है, क्वेश्चन को हमको रीड आउट करना है। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हमको समझना है क्वेश्चन बोल क्या रहा है। तो क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं पहले, लाइन ए बी, एक आपका लाइन ए बी है, ठीक है, 70 mm long. So what is the length of line, it is 70 mm, ठीक है। तो लाइन आपका कितना लंबा है, दिस इज योर 70 mm। सो पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग उसको टिक कर लेते हैं कि आपका 70 mm का लाइन है, okay. Is parallel to both, is parallel to both HP and VP, VP and HP. तो आपका ये कंडीशन क्या बोल रहा है, कौन सा कंडीशन है आपका, वीपी और एचपी से दोनों आपका क्या होगा, पैरेलल होगा। तो ये कंडीशन आपका क्लियर हो गया कि कंडीशन आपका दिया parallel to both VP and HP, line 70 mm long. आगे is having its end point, उसका एक एंड पॉइंट, कोई भी एक एंड पॉइंट की बात कर रहा है ए, यानी कि इसका जो एंड पॉइंट ए है, यानी कि ए बी पॉइंट का ए जो आपका एंड पॉइंट है 15 mm अबव एचपी, आपका एचपी से कितना ऊपर है, 15 mm। तो 15 mm above HP and 20 mm in front of VP, 20 mm in front of VP. अब हमको यह ध्यान देना है फिर से कि आपका ये कौन से क्वाड्रेंट में स्टे करेगा। तो क्वाड्रेंट स्टे कौन से में करेगा, इसके लिए हम लोग क्या चेक करें, कंडीशन क्या दिया है, तो कंडीशन आपका क्या दिया है ध्यान से देखिए, above HP in front of VP. तो हम लोग इस चीज को थोड़ा सा हम लोग राइट अप कर लेते हैं ताकि और इजी हो जाए। तो हम लोग क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, लेंथ आपका A B seventeen M M, seventy M M, condition parallel to both HP and VP. Point A, A का कंडीशन क्या बोल रहा है, तो ध्यान से देखिए above HP and in front of VP. तो कंडीशन हमको ध्यान से देखना है above HP in front of VP. तो अबव एचपी और इन फ्रंट ऑफ वीपी का क्या केस होता है, कौन से क्वाड्रेंट का होता है, तो ध्यान से देखिए आपका अबव एचपी, एचपी से ऊपर और वीपी के सामने, तो ये आपका होता है क्वाड्रेंट वन। जिसे भी इसमें डाउट हो कि कौन सा क्वाड्रेंट होता है, झट से याद कैसे करना है, तो उसके लिए हमारे पुराने वीडियोस को एक बार फिर से आपको रिवाइज करने की जरूरत है। जो नए हैं उनके लिए तो और जरूरी है कि हमारे स्टार्टिंग से वीडियोस देखें, ठीक है। तो ये आपका कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, तो क्वाड्रेंट आपका वन होगा, क्वाड्रेंट आपका फर्स्ट होगा। क्वाड्रेंट फर्स्ट का ये आपका कंडीशन है, कंडीशन क्या बोलता है, above HP in front of VP, ठीक है। तो अबव एचपी और इन फ्रंट ऑफ वीपी का कंडीशन हमारा है। जो भी वैल्यू दिया है वैल्यू को आप लीव करिए, वैल्यू से कोई मतलब नहीं है। पहले हम कंसेप्ट पे आपका ध्यान देंगे। तो 15 mm in front of, sorry above HP और 20 mm in front of VP. तो पहले हम लोग कंडीशन पे ध्यान देंगे, above HP in front of VP. तो इनसे मालूम चलता है कि हमारा क्वाड्रेंट कौन सा है, फर्स्ट। दूसरा बात कि ये क्वेश्चन किस केस का बोला है, तो parallel to VP and parallel to HP, दोनों से ही आपका पैरेलल है। तो आपका कंडीशन क्लियर है हमें, आपका क्वाड्रेंट क्लियर है, तो हम लोग इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए जैसा कि मैंने केस समझा था, केस में जो मैंने आपका यूज किया था थ्री डी फिगर, तो थ्री डी फिगर को ध्यान से देखते हैं। तो थ्री डी फिगर भी कुछ आपका सेम टू सेम आपका वर्क कर रहा है। बस क्या है आपका ए बी जो है आपका क्या सेवेंटी एम एम है, तो यह मान के चलिए कि जो ये आपका ए बी लेंथ है ये क्या आपका सेवेंटी एम एम का लेंथ है, ये आपका ए बी क्या आपका सेवेंटी एम एम के लेंथ का आपका लाइन है। आप इसको कहां प्लेस किया हो, कैसे प्लेस किया हो आप लोग, तो ये आपका parallel to both HP and VP, parallel to both HP and VP. लेकिन इसके लिए आपका एक और चीज बोला है कि आपका पॉइंट ए जो है वो कैसा है आपका 15 mm above HP and 20 mm in front of VP. तो चलिए देखते हैं कि ये कहना क्या चाहता है। तो आपका जैसे कंडीशन बोला है किसके लिए, पॉइंट ए के लिए। तो पॉइंट ए के लिए क्या बोला आपका 15 mm अबव एचपी। तो एचपी से देखिए आपका 15 mm अबव है and 20 mm in front of VP, तो 20 mm आपका सामने है, किसका, पॉइंट ए। और ये आपका 70 mm का क्या है आपका उसका लेंथ है, जो कि आपका पैरेलल टू बोथ केस, यानी कि आपका पैरेलल टू वीपी भी है और पैरेलल टू एचपी भी है। तो दोनों ही केसेस को आपका ये जो है आपका जो फिगर है आपको सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है।
तो ये आपका कंडीशन हो गया। अब इसका हम लोग रिजल्ट देखेंगे कि रिजल्ट आपका कैसे बनेगा। तो रिजल्ट एक बार देखते हैं। तो चलिए अब इसको रिजल्ट देखते हैं। रिजल्ट मतलब हमको जिस चीज को हमको मेनली आपका ड्राइंग कॉपी में बनाना है। ये तो आपका थ्री डी एक्सप्लेनेशन था, किस तरीके से आपका मतलब आपका जो भी आपका जो लाइन दिया है वो कैसा आपका फ्रंट व्यू में और टॉप व्यू में कैसे दिखेगा। लेकिन लास्टली हमको शो कहाँ करना है आपको, तो ये शो करना है इस तरीके से प्रोजेक्टर पे। तो प्रोजेक्टर पे क्या शो हो रहा है ध्यान से देखिएगा। तो फ्रंट व्यू में आपका ए डैश बी डैश आपका लाइन कहाँ बन रहा है, तो वो आपका लाइन बन रहा है कहाँ पे, वीपी पे, यानी कि आपका वर्टिकल लाइन पे। तो वर्टिकल लाइन पे एक्स वाई से ऊपर वर्टिकल लाइन पे आपका क्या बन रहा है, फ्रंट व्यू। तो वो तो हम फ्रंट व्यू यहां बना देंगे। फिर बात करते हैं वीपी से, ये तो हो गया, लेकिन एक्स वाई के नीचे आपका क्या बनेगा, टॉप व्यू, क्योंकि ये आपका क्या होगा, 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करेगा। तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करेगा तो जो इसका टॉप व्यू है ए बी, ये आपका कहां आ जाएगा, एक्स वाई के डाउनवर्ड पोर्शन पे, यानी कि नीचे आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब कि आपका टॉप व्यू हमारा नीचे बनेगा, फ्रंट व्यू हमारा ऊपर बनेगा। और वैसे भी हम लोग जो आपका पॉइंट Projection में केसेस पढ़े हैं उसमें हमें क्लियर है कि जब आपका क्वाड्रेंट फर्स्ट हो तो वहां पे फ्रंट व्यू ऊपर बनता है, टॉप व्यू नीचे बनता है, यह हमें पहले क्लियर है। फिर भी हम लोग यहाँ पे एक बार देख लेते हैं तो समझ में आ गया। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं बनाने। तो अब बात यह है कि यहाँ पे क्या बनेगा, पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस बनेगा। तो आपका कितना है, आपका ए पॉइंट का कंडीशन देखिए, तो 15 mm अबव एचपी, तो एचपी से 15 mm अबव यहां पे ऊपर है, कितना, 15 mm। और जो आपका इन फ्रंट ऑफ वीपी है, यानी कि 20 mm in front of VP, ये तो आपका पोजीशन कहां चला जाएगा, डाउनवर्ड। तो 20 mm आपका कहां हो गया, एक्स वाई के नीचे। अब हमारा लाइन बनाएंगे, तो लाइन का साइज कितना है, आपका लाइन का लेंथ कितना है, नाइन, सेवेंटी एम एम है। तो सेवेंटी एम एम का ये लेंथ बनाएंगे। ये आपका लाइन का जो आपका रिजल्ट है ये आपका आ गया। ये आपका लाइन कितने का है, तो 70 एम एम। ये जो लाइन हम लोग ने लाइन जो ड्रॉ किया है ये उसको ये शो कर रहा है कि ये आपका यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस शो कर रहा है। तो ये आपका 70 एम एम की दूरी पे आपका दूसरा लाइन बना हुआ है। तो ये आपका क्या हो गया, तो this is your A dash और ये B dash and this one is your A and B. तो ये आपका basically top view and this one is your front view. और दूसरा आपका यहां पे लेंथ आपको शो करना पड़ेगा सेवेंटी एम एम। तो ये आपका इस तरीके से आपका क्वेश्चन पूरा सॉल्व होगा। लेकिन क्वेश्चन हमको ड्राइंग शीट में कैसे बनाना है, इसको ड्राइंग शीट में बनाने के लिए हम लोग ड्राइंग शीट में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग ड्राइंग शीट में बना के देख लेते हैं कि ड्राइंग शीट में ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन कैसे बनेगा।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में जो आपका क्वेश्चन पूछा है उसके अकॉर्डिंग हम लोग थोड़ा सा क्या है राइट कर लेते हैं, लिख लेते हैं क्या क्या चीज़ आपका पूछा है उसके अकॉर्डिंग बना लेते हैं। तो क्वेश्चन में आपका दिया है कि लाइन जो है आपका क्या है, आपका ए बी है, लाइन ए बी है। लाइन ए बी में आपका कल था उसका वैल्यू भी दिया हुआ है कि कितना आपका उसका साइज है, जो कि आपका सेवेंटी एम एम है, सेवेंटी एम एम। उसके बाद आपका क्वेश्चन में बोला है कि आपका एंड पॉइंट जो है, आपका एंड पॉइंट क्या दिया एंड पॉइंट में, आपका एंड पॉइंट ए के बारे में आपका डिटेल दिया है। ए जो है आपका क्या है, फिफ्टीन एम एम अबव क्या बोला है आपका एचपी। दूसरा बोला है आपका कि पॉइंट ए का ही बोला है आपका twenty M M in front of VP. तो ये हो गया आपका अबव एचपी केस और एक हो गया इन फ्रंट ऑफ वीपी का केस, ठीक है। तो ये आपका ध्यान से देखेंगे इस दोनों आपका जो वैल्यू है या दोनों कंडीशन जो है, इससे हमें ये मालूम चल गया एक क्वाड्रेंट कौन सा आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ठीक है। तो हम लोग का क्वेश्चन में ये तो मालूम चल गया। अब आपका केस कौन सा है, तो उसके लिए क्वेश्चन में दिया हुआ है कि parallel to both, parallel to both HP and VP. तो अब कंडीशन आपका क्लियर हो गया, केस आपका क्लियर हो गया, दोनों चीज क्लियर हो गया। तो अब हमें समझ में आ रहा है कि हमको क्वेश्चन में बनाना क्या है। तो चलिए आपका यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा कैसे बनाना है ये पूरा देख लेते हैं। आपका सबसे पहले हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे। जो कंसेप्चुअल वर्क था वो तो आप लोग क्वेश्चन में ब्लैक बोर्ड पे समझ चुके हैं। अब हम लोग थोड़ा कंसेप्चुअल जो है वो तो हो गया, अब हम लोग ड्राइंग वर्क कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, जो कि आपका एक्स वाई होगा, X Y, X Y line. एक प्रोजेक्टर ड्रॉ करते हैं। इस प्रोजेक्टर पे हम लोग को पॉइंट ए का कंडीशन जो दिया है उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसको फिट करेंगे। तो ध्यान से समझिए, यहां पे जो पॉइंट ए है उसका क्वाड्रेंट कौन सा है, तो क्वाड्रेंट वन है। तो याद कीजिए क्वाड्रेंट वन में आपका रिजल्ट क्या होता है, तो रिजल्ट आपका जो होता है क्वाड्रेंट वन में above HP and front of VP. तो इसका रिजल्ट क्या होता है, एक्स वाई लाइन के ऊपर आपका फ्रंट व्यू बनता है और नीचे आपका टॉप व्यू बनता है, ये याद होगा। तो यानी इसका मतलब हमारा जो एक्स वाई लाइन है इसके ऊपर फ्रंट व्यू बनेगा और नीचे टॉप व्यू बनेगा, ठीक है। तो फ्रंट व्यू और टॉप व्यू बनेगा, तो कौन सा फ्रंट व्यू में आएगा कौन सा टॉप व्यू में आएगा, तो थोड़ा सा हम लोग इसको क्या है साइड में हम लोग बना लेते हैं।
मान लीजिए आपका वीपी है या आपका एचपी है। कंडीशन क्या बोला पॉइंट ए के लिए 15 mm अबव एचपी, तो 15 mm अबव एचपी, एचपी का 15 mm एचपी से डिस्टेंस है, ये आपका 15 mm अबव एचपी एंड 20 mm in front of VP, तो आपका ये 20 mm वीपी से सामने है, ठीक है। तो ये आपका ये पॉइंट क्या हो गया आपका ए। तो फ्रंट व्यू क्या होगा यहां पे, अगर फ्रंट से मैं देखूं तो ये फ्रंट व्यू कहां बनेगा, यहां पे, जो कि आपका क्या होगा ए डैश। टॉप व्यू अगर मैं टॉप से देखूं तो कहां बनेगा, यहां पे, ये होगा आपका स्मॉल ए। आपका डिस्टेंस क्या होगा, तो ये आपका एरो प्रॉपर बना देंगे। ये जो है आपका, मैं रफ वर्क कर रहा हूं, ये आपका क्वेश्चन का डिमांड नहीं है, ये क्वेश्चन को हम लोग को समझने के लिए कैसे आपका पॉइंट ए यहाँ पे आएगा उसको हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। ये आपका एरो बनाएंगे प्रॉपर, ये आपका रफ वर्क है बेसिकली। ये आपका 20 mm in front of VP, तो ये 20 mm हो गया। ये आपका एक्स वाई लाइन है। अब ध्यान समझिए, इसका Projection हम लोग कर ले रहे हैं। ये जो आपका वर्क किया हम लोग क्या किया, ये रफ वर्क का काम है, ये रफली आप करेंगे, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को कि ए का अगर हमको पहले हम लोग सिर्फ ए को हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो ए का फ्रंट व्यू जो है एक्स वाई से 15 mm अबव बनेगा, तो 15 mm पे आपका ए का फ्रंट व्यू बना दिए। फिर ए का टॉप व्यू कहां बनेगा, तो 20 mm एचपी पे बन रहा है, लेकिन आपका रोटेट होके कहां जाएगा, 90 डिग्री डाउनवर्ड। तो ये 20 mm नीचे आपका क्या बन गया टॉप व्यू का, सॉरी ए का क्या बन गया, ये फ्रंट व्यू ए डैश, और ये क्या बन गया टॉप व्यू स्मॉल ए। ये तो हो गया हमारा ए का आपका जो कंडीशन लाना था वो हम लोग लेके आ गए। अब बात ये आती है कि क्वेश्चन में क्या बोला है, parallel to both HP and VP. तो हम लोगों ने जैसे कंडीशन में समझा था, अगर बात हम लोग जैसे कल क्वेश्चन में समझे कि आपका ये जो लाइन है ये आपका वीपी है और ये आपका एचपी है, तो दोनों से अगर पैरेलल की बात करें तो फ्रंट में भी आपका एक लाइन बनेगा, टॉप में भी आपका एक लाइन बनेगा, ठीक है। तो जैसा हम लोग क्वेश्चन में समझ चुके हैं, तो आपका ये क्या बनेगा, एक लाइन बनेगा जो कि आपका ट्रू लेंथ होगा और एक्स वाई से पर, पैरेलल होगा। तो चलिए आपका जो साइज है लाइन का कितना है, 70 mm। तो 70 mm का पहले तो एक काम करते हैं, इसको
एक यहां से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं 70 mm पे, ये आपका 70 mm हो गया। यहां से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, एक पैरेलल लाइन। अब ध्यान समझिए, ये आपका टॉप व्यू हो गया और ये आपका फ्रंट व्यू हो गया। क्योंकि आपका जब पैरेलल टू बोथ बोल रहा है एचपी एंड वीपी, तो आप ध्यान से देख सकते हैं कि एचपी में भी आपका एक लाइन बनेगा ट्रू लेंथ का और वीपी में भी आपका एक लाइन बनेगा ट्रू लेंथ का, ठीक है। तो आपका ए डैश बी डैश और ये ए बी, तो ये आपका हो गया क्या, फ्रंट व्यू और ये टॉप व्यू। तो ये आपका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू हो गया। अब हम लोग इसको डायमेंशन दे देते हैं, प्रॉपर डायमेंशन दे देते हैं। तो ये इसका साइज बता देंगे हम लोग यहाँ पे, ये कितना है आपका 70 mm इसका ट्रू लेंथ है। क्वेश्चन में एक चीज का ध्यान रखिएगा, लाइटनेस और डार्कनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। जो क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट है वो आपका डार्क होना चाहिए, डायमेंशन डार्क होना चाहिए, आपका नेमिंग डार्क होना चाहिए, जैसे कि ए बी ये सब जो डार्क होना चाहिए, जो लिखा हुआ मटेरियल डार्क होना चाहिए, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन में जैसा दिया है 20 mm और ये आपका 15 mm। तो ये आपका ए पॉइंट ए का जो आपका कोऑर्डिनेट था, जिसके अकॉर्डिंग आपका ये यहाँ से जो आया है वैल्यू 15 mm above HP and 20 mm in front of VP, जो कि आपका डाउनवर्ड बना है। तो ये आपका ए का हम लोग जो कंडीशन लेके आए थे वो यहाँ पुट हो गया। ये आपका लाइन हो गया जिसका डायमेंशन हो गया, ये आपका एक्स वाई एक्सिस हो गया। इसके बाद आपका क्वेश्चन जो है आपका पूरी तरीके से कंप्लीट होता है और इस तरीके से क्वेश्चन बनाने से आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो ये आपका टोटल सॉल्यूशन है किस केस का, parallel to both HP and VP. तो parallel to both HP and VP में क्या होता है, आपका रिजल्ट क्या मिलता है, आपका एक्स वाई लाइन से आपका जो फ्रंट व्यू है वो भी आपका पैरेलल होगा और टॉप व्यू भी आपका पैरेलल लाइन बनेगा, लेकिन उसका लेंथ क्या होगा, ट्रू लेंथ के इक्वल। याद रखिएगा ट्रू लेंथ के इक्वल बनेगा आपका एक्स वाई से पैरेलल दोनों, ठीक है।
तो ये आपका पूरा का पूरा सॉल्यूशन था।
तो फ्रेंड्स ये आज आपका जो क्वेश्चन था, जो कि केस आपका क्या था, parallel to both HP and VP. तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ड्राइंग शीट में, तो जैसा सॉल्व करते हो तो हमेशा आप लोग फॉलो करते हैं। बस मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करें, इसमें एक चीज ध्यान दें कि जब भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो आपको पूरा स्टार्टिंग से वीडियो देखें, तब हमें फॉलो करके आप सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा ना हो कि हम लोग कल तक लास्ट में सिर्फ वीडियो देख रहे हैं और सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। ये थोड़ा सा क्या होगा, आपको कहीं ना कहीं जो बीच में हम लोग कंसेप्ट बताते हैं, बीच में कुछ ऐसे ऐसे ट्रिक्स बताता हूं मैं जो कि आपको कल तक ईजी पड़ेगा उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, वो आप मिस कर दोगे तो आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी होगी। तो प्लीज जब भी वीडियो देखें आप लोग स्टार्टिंग से एंडिंग तक पूरा वीडियो देखें, थोड़ा सा पेशेंस रख के देखें, लेकिन हाँ पेशेंस थोड़ा सा रख के देखेंगे तो आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा। और please try to share to your friends and keep watching our videos. Thank you very much, have a nice day.